नमस्कार आप सबका मेरा यूटीब चैनल पामिस्ट्री हीलर में स्वागत हैं आज तीचिंग पामिस्ट्री के अंदर भाग गया रेखा के बारे में जानेंगे की दिमाग से कैसे पैसा कमाया जाता है और और ओल्ड एज ओल्ड एज कैसे खराब होती है जैसे बहुत सो लोग को एक टेंशन हो जाती है कि मेरी ओल्ड एज ठीक रहेगी नहीं रहेगी वो तो कुछ फॉर्मिशन्स बताऊंगा एक दिमाग से पैसा कैसे कमाया जाता है जैसे पार्म रिडर कहते है न मस्तिष रेखा जत्ती लंबी होती है दिमाग से पैसा कमाते हैं मैं तो भाग के रेखा की बात कर रहा हो कि भाग के रेखा कैसे माइल्ड से पैसा कमा सकती है बहुत को united चेंज हो गई सारी चीजे यानि Palm Reader आपको गुम्रा करता है उसे मस्तिष्क रेखा मालूम है दिमाग तो मस्तिष्क रेखा के बारे में ही बताएगा मस्तिष्क रेखा दो होंगी तो दिमाग से कमाएगा उसे ये नहीं पता कि भागे रेखा भी दिमाग से कमाई जा सकती है पैसा वो कैसे कमाई जाएगा इट मिस ग्यान की कमी है देखो ये भागे रेखा है ठीक है ये भागे रेखा ये मस्तिष्क रेखा है अब क्या करना है कि यहां से कोई भी रेखा निकल कर कोई भी रेखा निकलकर इसे टच कर दे न बहार जये, न आगे जये न कुछ करे, यहाँ पर रुक गई यहाँ रुक गई बस यह यहाँ रुक गई तो आप यह सोच लो आप का दिमाग इतना तेट चलेगा कि आपको दिमाग से पैसा कमा अब यह लोग गुम्रा करते है न कि अच्छे पाम्रेडर बनने के लिए ये चिन होना चाहिए वो चिन होना चाहिए ये है वो है ना ये भी एक होता है ये उनमें से एक चिन है अच्छे योतिष बनने है अच्छे कंसल्टfal Perms atign runs ए आपने चलानी है ठीक है अच्छे अपने अच्छे चलाने इहां पर यह होना बहुत जरूरी है यह जिस समझा गई अब यह तो रहा एक तरीके का ठीक है अब बात आती है दिमाग दिमाग चतुर कहां से आता है चतुर्ता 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 वानिजे चतुर्ता तो बुद्ध का पाट है चलो अब ये वली रेखा को हम ऐसा करते हैं न यहां पर पुचा देते हैं यहां पुचा देते हैं यह भी वही दिमाग से पैसा कमाएगा बिलकुल दिमाग से पैसा कमाएगा दिमाग से अच्छे विज्यानिक बनते सफल व्यक्ति बुद्धी के बल से पैसा कमाया जाता है ठीके तो मुद्धा क्या है कि इससे क्या होता है अगर ये रेखा यहां टच होती है तो व्यक्ति दिमाग से मांसिक संकल्प उसका इतना बढ़ जाता है कि उसे न वह वो सोचता है कि नहीं काम निकलेगा इससे कैसे नहीं निकलेगा मैं निकालूंगा आगई समझ बहुत असान है यह तो चीजे पर लेकिन हमें समझ नहीं हम तो बस इतना कहते हैं दोहरी मस्स श्रेका अरे दोहरी तो तब है ना जब भाग के रेखा वहाँ पर टच नहीं हो रही इसलिए दो निकाल दी दो निकाली तो क्या होगा दो लेंग्विज तीन लेंग पांच लेंग्विज्ट यह ऑराम से शीक लएंगें फिसी भी देश में जाएगा मां की लेंग्विज्ट इसलिए तूसरा विखती है एक लेंग्विज ननी बोल पाता है यह लूघ बोल लनेरेट रेसेंटेशनेशन अच्छी होती है अभी हम मस्स तर प्रेक्ष के बार वो कैसे हम करें कि ये हमारी सही जाएगी ठीक है देखो जहां मैं बना रहा हूं चीजे वो पहले concept को समझ लीजेगा concept को समझना कि एक चीज नहीं इस भाग्य रेखा के साथ 3 इसका फार्मूला होता है तीन बटा एक देखो फार्मूला क्या है इसका तीन बटा एक ठीक है यह है इसका फार्मूला ठीक है थ्री ओबलिक 1 ठीक अब यह थ्री ओबलिक 1 का क्या मतलब है 1 क्या है ये 3 क्या है 1, 2 and 3 यानि जब कभी भी आपने old age से संबंदित चीजे देखनी है तो यहाँ पर आपने क्या करना है इन गतिविदियों को जरूर देखना है तो यह formula याद रखना ठीक है? याद रहेगा? ठीक अब इसको देखो ये क्या करनी है? यहां तक light है, यहां dark हो गई कहीं से भी dark है, उपर dark है या बीच में dark है आप ये समझो कि कौन सी age से उसे ज़्यादा परशानिया आ रही है पहले तो ये समझो ठीक है? और उपर अगर है तो तो बड़ापा तो आपको पता ही है उपर इसका तो उपर ही देखा जाता है ठीक है न? ये तो हमें पता है न? उपरधान रेखाओं का शुरुवात नहीं देखते हैं उपर कटम देखते हैं, अंत देखते हैं अब यहां पर क्या है? या तो ये dark हो पहली compatibility दूसरी compatibility या ये रेखा यहां पर आकर ये टूट जाए और इसके उपर cross या बिंदू आ जाए cross या बिंदू आ जाए ये एक compatibility, अब इसके अभी फार्मुला क्या बना? एक फार्मुला इसके तीन पार्ट अभी ओर है न? तीन पार्ट है ठीके ये चे समझ आई अब हमने जीवन रेखा देखनी है जीवन रेखा क्या करेगी इस टाइम पिरड़ पर न ये ऐसे तूट जाएगी इस टाइम पिरड़ पर ये अभी अभी इसका अभी दो पार्ट और चलेंगे मस्तिष रेखा लास्ट में तीसरी रेखा लास्ट में नीचे की और तो ये सोचो बहुत बुरी हालत होगी बहुत बुरी अब ये मैंने बहुत वर्ड लगाया अब ऐसा तो नहीं है सब लोगों के आप यही देखोगे अब आपको कॉंसेप्ट किलियर हो गया कि भया तीन बटा एक तो फार्मुला रहेगा ही रहेगा यानि अगर छोटी मोटी चीजे मान के चलो किसी की भाग के रहेखा तूटी हुई है और किसी की लाइफ लैन टूटी है हाँ इसे दिक्कत तो आएगी लेकिन कम आएगी इसे क्योंकि अभी तीन बटा पूरा नहीं हुआ हमें बहुत तक नहीं पहुँचना इसको यह नहीं बताना कि अना थाले में पहुँच जाएगा यह आश्रित हो जाएगा यह इसको बहुत बिमारियां घेर लेंगी यह ऐसा नहीं कहना हाँ इसे थोड़ी बहुत तकलिफे आपको पहले वो चीज़े देखनी है समझनी है कि तीन बटा एक पूरा होना चाहिए तब कहना है कि इनकी अंतिम अवस्था बहुत दुखदाए बहुत दुखदाए होगी जिसमें इनका स्वास्थे बिगडेगा क्या है फार्मुला जिसमें इनका स्वास्थे ठीक है अब हमने क्या करा यह भाग के रेखा है ठीक है अब भाग के रेखा कि हमने अंत में देखा कि यहां पर यह बन गया एक छोटा सा आइसलेंड बन गया ठीक है और यहां पर यह रेखाएं ऐसे बोगई ठीक है अब क्या है ध्यान देना कि यह इसका फर्मूला होता है कि यहां पर यह द्वीब इन दोनों की compatibility को पूरा कर देगा यानि एक द्वीब माइड लाइन और हाट लाइन की compatibility को पूरा कर रहा है यानि यहां कुछ भी नहीं है और भाग रेखा पर अगर द्वीब का निशान है और नीचे अगर आपकी लाइफ लाइन अगर टूटी है तो आप इन दोनों को इग्नोर करते हुए भी कह देना कि उनकी लाइफ में वर्द अवस्ता बुरे स्वास्त के कारण बहुत बुरी हालत बुरी हालत में जाए तो आपको समझ आ गया कि बहुत स्वास्ते बुरी हालत क्या compatibility का फार्मुला है तीन पटा एक दूसरा आपको द्वीब जिसके समझाई ठीक अब मान लिया जाता है कि यहां पर यह द्वीब है ही नहीं क्रॉस है अब यहां पर क्रॉस आ गया ठीक है तो यहां पर आपने क्या करना है यह अगर कोई भी रेखा सामने सही चल रही है केबल क्रॉस तो बस इसे यह बोल दो यह बोल दो हाँ आपको परशानी आएंगी आपको ना ओल्ड एज में परशानी आएंगी बस आगई समझे देखो कैब बड़ा चड़ा के कुछ नहीं बोलना जहां पर क्रॉस आ जाता है नीचे क्रॉस आ जाता है अरे आपके ना रहे हो लोन ले रहे हो हां जी हां यही है ठीक है नीचे आ जाएगा तो यह ऊपर आ जाएगा तो अब रस्दवस्था में जो है ना ठीक है यह आपको जो है ना यह थोड़ा सा प्रशानियां रहेंगी यह ची समझ आई तो मैंने आपको कैसे ओल्ड एज से रिलेटेड चीजे अब दिखो अब मान के चलो किसी के माबाप मर जाएं समझे है डेथ हो जाए उनकी और उस व्यक्ति पर पहाट तूट जाएं यह कैसे पता लगता है माबाप के मरने के बाद उस व्यक्ति की अवस्था बिलकुल डाउ हो जाती है कि उसको उसके पास उसे लगता है कि मेरी जिंदगी खतम हो गई मेरे पास अब खाने को पैसा नहीं है अब मैं क्या करूंगा मेरे माबाप का साया मेरे सिर से निकल गया ना घर है कराए का घर है सब कुछ है अब क्या करें चोटा बच्चा है क्या करें बारा साल का है 18 साल का है 20 साल का है नहीं कमारा क्या करेगा मा भी मर गई बाप भी मर गया या बाप चला गया मा नहीं है कमाती कमाती नहीं है मा उसे भी दिक्कत उसे भी तो इसको समझने के लिए क्या करना है हमने यह भी भागे रिखा का पाट है यह भी यहां पर समझना है यह क्या कर चाहेगी यहां पर आईदार ऐसे द्वीप बन जाएगा समझते रहें, किसे भी तरीका से छोटा बन सकता है, बड़ा बन सकता है, वो तो आपको पता, इतना बड़ा तू बनता भी नहीं कभी भी, ठीक两 exiting बड़ा देता है। तो वो आपने देखना है कि यहाँ पर कोई द्वीब का निशान है या नहीं है मुद्दा समझ लो यहाँ पर ना शुक्र की प्रभावी रेखाएं जरूर आएंगी साथ में इस से निकलती हुई रेखाएं जरूर आएंगी और एक रेखा यहां से जरूर आएगी यहां से जरूर आएगी ठीक है यानि मुद्दा क्या है यह रेखा यहां से आगई यहां भी बढ़ सकती है भाई उसके पिता की देथ कहीं भी हो सकती है यहां भी हो सकती है इस एज में भी हो सकती है बड़ी उमर में हो जाए कुछ बहुत अच्छा बिजनस चल रहा था सारा घाटा हो गया बाप के पास बहुत पहले पैसा था लेकिन वो दिवालिया घोशित हो गया पिता को डेथ हो गई बहुत सरकम्स्टांसिस होते हैं आप ये सोच के चलो मुद्दा क्या है उमर छोटी तो यहां तक और बड़ी तो यहां तक मुद्दा समझो यहां पर मान के चलो स्टार या छोटा सा द्वीब स्टार छोटा सा द्वीब छोटा सा द्वीब और यहां से रेखाएं ऐसे ऐसे या यहां से रेखाएं ऐसे ऐसे लेकिन वो रेखाएं इन रेखाओं के साथ टच होनी चाहिए सपोस मान के चलो यह एक दूइप है तीक है अब इस जिए दूइप की यह रेखाएं क्या करेगी एक रेखा ऐसे आजाएगी एक रेखा ऐसे आजाएगी कि शुक्र की प्रभावी रेखा हैं न क्या करेंगी इस वाली रेखा को टच करने की कोशिश करेंगी आईदर द्वीब को यहाँ पर स्टार को ठीके यह करेंगी और अब क्या होगा यहाँ पर जो द्वीब का निशान है यह प्रभावी रेखा हैं यह प्रभावी रेखा हैं और उसके कारण उसके उपर पहाड तूट जाएगा मुसीबतों का। पिता के पास ना असल में पिता के पास 20 लाग का कर्स था और उन्हें हाट अटेक हो गया अब बच्चे के उपर सारा उसे उतारना पड़ेगा। वो गरंटर था वो कुछ भी काम हो सकता है समझो कि उसके उपर पहाड तूटना तूटना है पिता का की फैक्टरी जो थी वो निलाम हो गई अब ये कराए पर आये हार्ट अटेक हो गया एक तो वो बिमारी का पैसा एक उदरा से कुछ नहीं कराए पर आये हैं और वो चीजों को समझोगे तब समझाएगी कि कैसे एडवांस पामिस्ट्री को पढ़ते हैं तो समझाई ठीक है अच्छ अब एक लास्टी जो और बता देता हूं वो भी एक्चुल में ये आईसलेंड से रिलेटेड है भाग के रेखा पर ठीक है ये क्या होता है कि भाग के यहां पर यहीं से शुरू होती है ऐसे अंत देखा जाता है इसका यह शुरुवात हो गई न तो यहां से यह द्वीप का निशान हो ठीक है यह यहां पर द्वीप का निशान हो गया अब आपने देखना है कि यहां पर यह जो शुरुवाती टाइम पिरड होगा न उसका व तो कमजोर मानसिक्ता का ना ये इशारा देती है इसकी जो मानसिक्ता है वो कमजोर होगी कमजोरी के संकेत देगी तो आपने देखना है कि कुछ बच्चे पढ़ नहीं पाते बहुत नहीं पढ़ पाते उन्हें जित्ता मर्जी समझा दो पीट लो जो मर्जी कर लो तो आपने पहले देखना है क्या ये कंपैटिबिलिटी मैच हो रही है या नहीं हो रही है ये भी एक उसमें से जो है compatibility बैठती है आगई समझ तो मैंने आपको एक वीडियो के अंदर बहुत सारी बताया कि old age बताया उसके बाद बताया कि कैसे दिमाग से कम लिया जाता है और वैसे बताया कि मापाप की मृत्यू जो होती है उस पर पहाट तूटता है तो वो कैसे होता है और मांसिक तक कमजोर कमजोरी की निशानी कैसे होती है ठीक है तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजेगा कमेंट शूर कीजेगा धन्यवाद